हलो बच्चो आज इस वीडियो में क्या करेंगे? Evaluate integration of 1 plus sin 2x करके है dx है, dx मतलब integration with respect to x variable है ठीक है? बहुत यह simple example है now i is equal to integration of 1 plus sin 2x dx करेंगे इसको integration करना है? क्या करना है? अलग-अलग term को लेना है therefore i is equal to integration of 1 into dx sorry 1 into dx dx होगा plus integration of sin 2x dx आएगा ठीक है? now therefore i is equal to इधर 1 है अगर integration of 1 dx किया तो क्या आएगा? x आएगा okay integration of sin किया तो minus cos आएगा generally एक जनरली formula आपको दिखाता हूँ integration of sin ax dx करके है इसको integration करके तो क्या आएगा हमको minus cos ax divided by a आएगा क्यों divide by a आएगा? coefficient of x क्या है? coefficient of x x का coefficient क्या है? a है उसको divide करना पड़ेगा बाद में plus c आएगा उसी तरह इसको भी करना है दर ठीक है? so integration of sin क्या हैगा? minus sin 2x divided by coefficient x का coefficient क्या है? 2 है divided by 2 plus c this is a solution अगर आपने यह पसंद है तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट से बाद दीजिए सब्सक्राइब किया तो आपको नहीं होड़ेगा नोटिश्य मिलेगा आपको दूसरी मतमेटिशी वीडियो चाहिए तो मेरे यूट्यूब की प्लेश में जाए आए बटा में पर कुछ लिंक से इस वीडियो के डिस्क्रिप्प्र कुछ लिंक से थैंक्स पर वाचिंग